हेलो मेरे प्यारे साथियों, मेरे प्यारे दोस्तों। दोस्तों, पिछली बार जो CUET PG का एंट्रेंस हुआ था एलएलबी और बाकी सब्जेक्ट्स के लिए, तो एक बात सामने आई थी कि एस्पिरेंट्स का जो पेपर था वो टाइम पर कंप्लीट ही नहीं हो पाया था। और उसकी वजह एक सिंपली ये थी कि अगर आप मैथ्स और REASONING को ट्रिक्स के ज़रिए से नहीं पूरे कंसेप्ट से बनाने बैठेंगे तो पेपर छूटने के जो चांसेस हैं वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे COUNTING FIGURES, एक टॉपिक है REASONING का, उसको समझने की कोशिश करेंगे कंसेप्ट के जरिए भी और ट्रिक्स के जरिए भी। तो आइए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो दोस्तों, ऐसी फिगर आपके सामने दी जाएगी और आपसे पूछा जाएगा कि इसमें कितने स्क्वायर हैं और कितने रेक्टेंगल हैं। ये दो सवाल आपसे पूछे जाएंगे। तो जब हम बात करेंगे स्क्वायर की, तो सबसे पहले तो देखते हैं कंसेप्ट को। तो इसमें अगर हम स्क्वायर काउंट करें तो पहला स्क्वायर तो ये सामने निकल के आता है, दूसरा स्क्वायर ये निकल के आता है, तीसरा स्क्वायर ये निकल के आता है सामने, और चौथा स्क्वायर ये निकल के आता है। वहीं एक पूरा ये जो बड़ा है फिगर, ये भी खुद में एक स्क्वायर है। ठीक है, तो टोटल कितने स्क्वायर हो जाते हैं ये मिलाएं अगर हम काउंट करें तो टोटल पांच स्क्वायर हो जाते हैं। ठीक है, तो ये तो हो गया कंसेप्ट। वहीं अगर आपसे पूछता इसमें रेक्टेंगल कितने हैं, तो आइए रेक्टेंगल काउंट करते हैं। तो पहला रेक्टेंगल तो ये हो गया बड़े वाला, दूसरा रेक्टेंगल ये हो गया, तीसरा रेक्टेंगल ये हो गया, चौथा रेक्टेंगल ये हो गया है। और एक बात अगर आपको पता हो, नहीं पता है तो आप जान लीजिए कि जितने भी स्क्वायर होते हैं हम उनको भी रेक्टेंगल ही मानते हैं। Every square is a rectangle as well. तो अगर हम देखें तो जब हमने काउंट किया तो चार रेक्टेंगल निकल के आए, पर हर एक स्क्वायर, प्रत्येक स्क्वायर भी एक रेक्टेंगल होता है। तो इससे पहले कितने स्क्वायर आए थे हमारे? पांच। तो टोटल रेक्टेंगल कितने हो गए? नौ। पर अगर सवाल आपसे ये पूछता कि ओनली रेक्टेंगल इसमें कितने हैं, केवल रेक्टेंगल कितने हैं, ओनली रेक्टेंगल कितने हैं, तो हम स्क्वायर वाले जो रेक्टेंगल हमने काउंट किए हैं उनको माइनस कर देते, तो ओनली रेक्टेंगल का आंसर होता फोर। पर अगर टोटल नंबर ऑफ रेक्टेंगल आपसे पूछता तो स्क्वायर वाले भी इसमें काउंट किए जाते, तो आंसर होता नौ। तो दोस्तों ये तो बात थी कंसेप्ट की, पर अगर हम ऐसे काउंट करने बैठेंगे और फिगर थोड़ी कॉम्प्लिकेटेड आ गई तो दिक्कत आ जाएगी। ठीक है, तो इसलिए ट्रिक जाननी बहुत जरूरी है। और ट्रिक क्या है कि जब भी आपसे स्क्वायर पूछे तो आप कुछ मत करिए, आप यहाँ पे नंबर ऑफ कॉलम्स कितने हैं, नंबर ऑफ रोज कितने हैं, ये काउंट कर लीजिए और फिर कॉलम को रोज से मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो इसमें टोटल नंबर ऑफ स्क्वायर कैसे निकल के आएंगे?
कितने कॉलम है? दो। कितनी रो है? दो। प्लस ऐड कर दीजिए, फिर एक एक माइनस कर दीजिए। तो अभी दो कॉलम लिए थे, अब एक कॉलम लेंगे। दो रो लो थी तो अब एक रो लेंगे। तो टोटल कितना निकल के आ रहा है? Four plus one that is five. तो ये तो हो गया स्क्वायर। वहीं अगर आपसे पूछता रेक्टेंगल इसमें कितने होंगे, रेक्टेंगल के लिए क्या करना है आपको कि नंबर ऑफ रोज और नंबर ऑफ कॉलम, इनका जो सम होगा, इनका जो एडिशन होगा, उसको आपस में मल्टीप्लाई करना है। तो कितने कॉलम है? One plus one plus two, ठीक है, और कितनी रोज हैं? वन प्लस टू, ठीक है। तो तीन को तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आंसर निकल के आएगा? नौ। तो ये हो गए टोटल नंबर ऑफ रेक्टेंगल्स निकालने का सबसे आसान तरीका ट्रिक्स के जरिए। चलिए एक और फिगर देखते हैं और इसको ट्रिक से सीधा सॉल्व करेंगे। तो इसमें अगर आपसे पूछता है कि नंबर ऑफ स्क्वायर कितने हैं तो खुद से सॉल्व करने की कोशिश करिए, वीडियो को पॉज कर दीजिए। तो सबसे पहले काउंट करते हैं नंबर ऑफ कॉलम, तीन कॉलम है और चार रो हैं, और फिर मल्टीप्लाई करने जाएंगे इनको। स्क्वायर के लिए क्या करेंगे, कॉलम को रो से मल्टीप्लाई करेंगे, तीन को चार से मल्टीप्लाई किया, फिर एक एक माइनस करेंगे, दो को तीन से मल्टीप्लाई किया, फिर एक को दो से मल्टीप्लाई किया। इसके आगे हम नहीं जाएंगे क्योंकि अब जीरो हो जाएगा, एक के बाद तो फिर जीरो आएगा ना। तो इसका अगर हम टोटल करते हैं तो टोटल आएगा बारह प्लस छः प्लस दो मतलब बीस। तो ये हो गया टोटल नंबर ऑफ स्क्वायर। अगर आपसे यही रेक्टेंगल पूछता, रेक्टेंगल कितने हैं, तो रेक्टेंगल के लिए हमें प्लस करना है। प्लस करने का तरीका क्या है कि कितने कॉलम है, तीन, one plus two plus three into number of rows कितनी है, चार, four plus three plus two plus one. अगर हम इसका टोटल करेंगे तो sixty into ten that is six into ten that is sixty. तो ये हो जाते हैं हमारे नंबर ऑफ रेक्टेंगल, ठीक है। और ये जो सम आप देख रहे हैं ना एडिशन, इसके लिए एक फॉर्मूला भी होता है N N plus one by two. N इसमें होता है नंबर ऑफ टर्म्स, ठीक है। इससे आप डायरेक्टली इसका टोटल निकाल सकते हैं। तो आई होप आपको ये ट्रिक समझ में आई होगी। तो अगर समझ में आई है तो इसमें मुझे जल्दी से बता दीजिए कि कितने स्क्वायर हैं और कितने रेक्टेंगल हैं। तो चलिए सबसे पहले तो नंबर ऑफ कॉलम लिख देते हैं। नंबर ऑफ कॉलम है इसमें पाँच, नंबर ऑफ रो है इसमें दो। स्क्वायर निकालने का तरीका है कि आपस में मल्टीप्लाई करना है, पाँच को दो से मल्टीप्लाई प्लस चार को एक से मल्टीप्लाई, टोटल कितना आता है?
चौदह। तो ये हो गए नंबर ऑफ क्या, नंबर ऑफ स्क्वायर। वहीं अगर रेक्टेंगल आपसे पूछता, रेक्टेंगल में सम करके मल्टीप्लाई करना होता है, तो one plus two plus three plus four plus five into one plus two into one plus two, तो इसका सम हो जाता पंद्रह इंटू तीन मतलब पैंतालीस। तो ये हो जाते नंबर ऑफ रेक्टेंगल्स आप लोगों के सामने। ठीक है, तो स्क्वायर के लिए पाँच को दो से मल्टीप्लाई किया, फिर एक कम किया, फोर को एक से मल्टीप्लाई किया और आंसर आ गया फोर्टीन। और रेक्टेंगल के लिए हमने एडिशन करके मल्टीप्लाई कर दिया है, जो कि आपके सामने है। अब जल्दी से बताइए कि इसमें कितने नंबर ऑफ स्क्वायर होंगे। खाली आपको बताना है कितने नंबर ऑफ स्क्वायर होंगे इसमें। तो दोस्तों इसको तो हम जानते हैं, बहुत इजीली जानते हैं और बहुत इजीली इसको सॉल्व कर सकते हैं। सबसे पहली फिगर ही हमने जो देखी थी वो यही थी, यही फिगर थी अगर आपको याद हो। तो इसमें हमारे टोटल नंबर ऑफ स्क्वायर कितने निकल के आए थे, पाँच निकल के आए थे। वहीं जो बाहर वाली फिगर है वो भी सिमिलर फिगर है, बस साइज का फर्क है। अगर आप देखें ये वाली है ना सिमिलर फिगर, बस साइज का फर्क है। तो इसमें भी कितने नंबर ऑफ स्क्वायर होंगे, इसमें भी नंबर ऑफ स्क्वायर पाँच होंगे। तो टोटल आपके कितने स्क्वायर हो गए इस फिगर में, दस हो गए। बहुत ही सिंपल था, सीधा काउंट कर सकते थे क्योंकि ये सिमिलर फिगर हमने देखी थी पहले क्वेश्चन में। अब ये है थोड़ी ट्विस्टेड फिगर, ठीक है, इसको अगर आप सॉल्व कर पाए तो बहुत ही बढ़िया, तालियां आप लोगों के लिए। पर अगर आप नहीं कर पाए तो मेरे साथ स्क्रीन पे देखिए। तो दोस्तों पहली फिगर तो है ये हमारे सामने, ठीक है। इस वाली फिगर के तो हमने नंबर ऑफ स्क्वायर अभी निकाले हैं पिछले स्लाइड में, कितने आए हैं इसके, इस वाली फिगर के निकल के आ गए नंबर ऑफ स्क्वायर पाँच, ठीक है। अब दूसरी फिगर इसमें कौन सी है, वो है ये। पर अगर आप नोट करें, अगर आप इस फिगर को ध्यान से देखें तो आपको दिखेगा कि इन दोनों figures में ये वाला जो पोर्शन है ये तो कॉमन ही है, ये वाला जो पोर्शन है, ये जो मैं मार्क कर रहा हूँ बार बार, ये तो कॉमन ही है, ये वाला स्क्वायर तो दोनों में कॉमन है, तो आप एक ही बार उसको काउंट कर सकते थे, वो हमने यहाँ पे काउंट कर लिया है। तो इसलिए इस वाले स्क्वायर को इस फिगर में से माइनस करेंगे, और जब हम माइनस करेंगे तो जो टोटल पाँच आता स्क्वायर वो पाँच ना आके उसमें एक माइनस करेंगे तो इस फिगर के कितने स्क्वायर आएंगे, चार, ठीक है। वैसे ही अब अगली फिगर पे चलें, तो ये रही हमारे सामने अगली फिगर, और इसमें अगर हम देखें तो इसमें भी पांच ही स्क्वायर आने चाहिए थे, पर हुआ क्या है, हुआ ये है कि ये वाला जो स्क्वायर है, ये वाला जो स्क्वायर है, ये वाला जो स्क्वायर है, ये इस फिगर में भी कॉमन है और इस फिगर में भी कॉमन है, तो इसलिए इस वाले स्क्वायर को भी हम माइनस कर देंगे। तो इस वाले बॉक्स के कितने नंबर ऑफ स्क्वायर आएंगे, आने तो चाहिए थे पांच, पर आएंगे चार, क्योंकि एक कॉमन था। तो टोटल कितने स्क्वायर हो जाते हैं, टोटल हो जाते हैं पाँच प्लस चार प्लस चार, मतलब तेरह स्क्वायर होंगे इस फिगर में। तो दोस्तों अगर आप CUET की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो पीजी हो या यूजी हो, क्योंकि REASONING दोनों में सेम है, या आप मैथ्स हमसे पढ़ना चाहते हैं, जीएस पढ़ना चाहते हैं, करंट अफेयर पढ़ना चाहते हैं, तो आप इस नंबर से सारी इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं, या डायरेक्टली हमारी मोबाइल एप्लीकेशन Legal Pedagogy को डाउनलोड करके उसके स्टोर सेक्शन से बैचेस को परचेज कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में केवल इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। टेक केयर, हर हर महादेव, राधे राधे।